तो कैसे हो फिल्मी दोस्तों, स्वागत है आपका सिनेमा की दुनिया में। आज के इस वीडियो में हम छह मूवीज की बात करेंगे जो मैंने लास्ट वीक में देखी है और ये छह की छह मूवीज हॉलीवुड की मूवी है। तो अब कोई भी टाइम वेस्ट नहीं करते हैं, सीधा चलते हैं मूवीज की तरफ। तो नंबर वन पर उसी मूवी की बात करते हैं जो मुझे इस वीक में सबसे ज्यादा पसंद आई है, जो मूवी मेरी तरफ से आपके लिए हाईली रिकमेंड है। मूवी का नाम है Prince of Persia the Sands of Time, जो 2010 में रिलीज हुई थी। ये एक एक्शन फैंटेसी मूवी है जिसे आप डिज्नी प्लस हॉटस्टार पर हिंदी डब के साथ देख सकते हो और प्राइम वीडियो पर सिर्फ इंग्लिश में देख सकते हो, यानी कि वहां पर ये मूवी हिंदी डब्ड नहीं है। और इस मूवी के लीड एक्टर हैं जेक जिलेनहाल। कहानी है एक प्रिंस की जिसका नाम है दास्तान, और दास्तान के पिता यानी कि राजा जिसका कोई खून कर देता है और इस खून का इल्जाम दास्तान पर डाला जाता है, पर असल में दास्तान ने तो उसके पिता का खून नहीं किया है। और एक खास बात कि दास्तान उस राजा का सौतेला बेटा है। तो अब वो गद्दार है कौन जिसने राजा को मारा, इसके आगे पीछे इस मूवी की कहानी घूमती रहती है। और दास्तान जिस पर उसके सौतेले पिता को मारने का इल्जाम लगाया गया है तो वो इस सबसे दूर रहता है, यानी कि भाग जाता है, क्योंकि उसको भी पता है कि उसके ऊपर उसके पिता को मारने का इल्जाम है। तो वो भी यही ढूंढ रहा है कि ऐसा कौन है जो उसको फंसाना चाहता है और पिताजी को मारा किसने। और इस सब के अलावा इस मूवी के अंदर हमें एक जादुई खंजर भी दिखाया है जिस खंजर से समय में पीछे जा सकते हैं, यानी कि यहाँ टाइम ट्रैवल। और ये बात इस मूवी को और भी ज्यादा इंटरेस्टिंग बनाती है। ये एक बहुत ही बेहतरीन, बहुत ही अच्छी मूवी है, देखना जरूर। नंबर टू, मूवी का नाम है catch me if you can, जो 2002 में रिलीज हुई थी। ये एक क्राइम ड्रामा मूवी है जिसे आप नेटफ्लिक्स और जियो सिनेमा पर हिंदी डब के साथ देख सकते हो और प्राइम वीडियो पर सिर्फ इंग्लिश में देख सकते हो। मूवी के लीड एक्टर है लियोनार्डो डी कैप्रियो और टॉम हैंक्स। इस मूवी की स्टोरी एक इंस्पायर्ड स्टोरी है जिसमें हम एक फ्रैंक नाम का लड़का देखते हैं जो कि एक फ्रॉड है। मेरा मतलब है कि वो फ्रॉड काम करता है, जैसे कि नकली चेक्स बनाता है और फिर बैंक से पैसे हड़पता है। नकली डॉक्यूमेंट्स भी बनाता है जिससे वो जब जो चाहे वो बन सकता है, जैसे कि डॉक्टर, पायलट वगैरह। और उन्हीं डॉक्यूमेंट्स की मदद से वो जहां जाना चाहे वहां भी जा सकता है। फ्रैंक की इन सारी हरकतों के बारे में एफबीआई को पता चल जाता है और फिर एफबीआई वाले फ्रैंक को पकड़ने के पीछे पड़ जाते हैं। इसके अलावा मूवी के अंदर हमें फ्रैंक की एक लव स्टोरी भी दिखाई है, तो उस लव स्टोरी का क्या होता है और एफबीआई वाले फ्रैंक को पकड़ पाते हैं या नहीं, वो सब कुछ आप इस मूवी में देखना। ये एक अच्छी मूवी है, आप देख सकते हो। नंबर थ्री, मूवी का नाम है एनीवन बट you, जो 2023 में रिलीज हुई थी। ये एक रोमांस ड्रामा मूवी है जिसे आप प्राइम वीडियो पर हिंदी डब के साथ देख सकते हो और ये एक 18 प्लस मूवी है, तो इससे बच्चे तो दूर ही रहना। कहानी है एक लड़के और लड़की की। लड़के का नाम है बेन और लड़की का नाम है बी, जो दोनों एक दिन मिलते हैं, उन दोनों के बीच में अच्छी खासी दोस्ती होती है और फिर वो दोनों एक रात साथ में गुजारते हैं, यानी कि दोनों साथ में सोते हैं। पर जहां तक मुझे याद है तो ऐसा उन दोनों के बीच में कुछ नहीं हुआ था, और हुआ होगा तो शायद दिखाया नहीं, जो भी हो।
वैसे ज्यादा सीरियस ले लिया नहीं, वो तो सिर्फ एक मूवी है। दोनों ने रात साथ में गुजारी और फिर जब सुबह होती है तो बी सबसे पहले उठ जाती है और वो वहां से बेन को कुछ भी बताए बिना सीधा चली जाती है। और जब इस बात के बारे में बेन को पता चलता है तो वो थोड़ा सा गुस्सा हो जाता है और बी की इंसल्ट करने लगता है। और तभी वहां पर बी वापस आती है और उसकी ये सारी बातें सुनती है और वो उससे नाराज हो जाती है और वहां से वापस से चली जाती है। तो यहाँ पर ये स्टोरी एंड हो गई, लेकिन यही स्टोरी रीओपन तब होती है जब बी और बेन दोबारा मिलते हैं और एक कंडीशन की वजह से अब उन दोनों को एक ही जगह पर थोड़े समय के लिए साथ में रहना है। तो अब आगे मूवी में क्या होता है, वो दोनों किस तरीके से साथ में रहते हैं और क्या करते हैं, वो आप इस मूवी में ही देखना। ये एक ड्रामा रोमांस मूवी है, जैसा मैंने आपको पहले ही बताया। अगर आपको इस तरीके की मूवीज देखना पसंद है तो इस मूवी को जरूर से देखना, ये एक अच्छी मूवी है। और हाँ, मैं ये बात मानता हूँ कि बी के अच्छे हैं, पर शायद थोड़े जरूरत से ज्यादा है। नंबर फोर, मूवी का नाम है स्टे, जो 2005 में रिलीज हुई थी। ये एक थ्रिलर मिस्ट्री मूवी है जिसे आप प्राइम वीडियो पर देख सकते हो। मूवी के लीड एक्टर हैं रायन गॉसलिंग। कहानी है एक हेनरी नाम के लड़के की, जो कि थोड़ा सा पगला गया है या फिर कहो कि बौखला गया है, पर ऐसा हमें मूवी में लगता है। और हेनरी को ऐसा लगता है कि उसने अपनी फैमिली को मार दिया है, जिस वजह से उसको इस बात का बहुत ही ज्यादा रिग्रेट हो रहा है, यानी कि पछतावा हो रहा है, और अब वो खुदकुशी करना चाहता है। जहां पर हमें मूवी में एक मनोचिकित्सक भी दिखाया है जो कोशिशें कर रहा है कि हेनरी खुदकुशी ना करे, उसको कैसे रोका जाए। अब आगे इस मूवी में क्या होता है और असल में यहाँ पर हो क्या रहा है और ये सब कुछ चल क्या रहा है, ये सब कुछ आप इस मूवी में ही देखना। और ये एक ऐसी मूवी है जो सब लोगों को पसंद नहीं आएगी, कुछ लोगों को आएगी और कुछ लोग कहेंगे एकदम ही घटिया मूवी थी। तो इसके लिए मैं आपको एक बात बता देता हूँ कि अगर आपको थोड़ी सी डिप्रेसिंग टाइप की मूवी पसंद आती है तो इस मूवी को जरूर से देखना। या फिर आप रायन गॉसलिंग के फैन हो, आपको पता है कि उनकी मूवीज कैसी होती है और आपको उनकी मूवीज देखना अच्छा लगता है, तो कोई टेंशन की बात नहीं है, तो भी आप इस मूवी को देखो। एक अच्छी मूवी है, पर डिपेंड करता है कि आप किस तरीके की मूवीज देखना पसंद करते हो। तो मेरे, मैंने जो कहा कि अगर आपको डिप्रेसिंग मूवी या फिर रायन गॉसलिंग की मूवीज पसंद आती है तो इस मूवी को देखना आपको बहुत ही ज्यादा पसंद आएगी, वरना मत देखना। नंबर फाइव, मूवी का नाम है once upon a time in Hollywood, जो 2019 में रिलीज हुई थी। ये एक ड्रामा कॉमेडी मूवी है जिसे आप जियो सिनेमा और प्राइम वीडियो पर हिंदी डब के साथ देख सकते हो। मूवी के लीड एक्टर हैं लियोनार्डो डिकैप्रियो और ब्रैड पिट, और इस मूवी के लिए ब्रैड पिट को best actor in supporting role का ऑस्कर अवार्ड मिला है। कहानी है हॉलीवुड की 1969 के समय के आसपास की, जिसमें हमें दो आदमी दिखाए हैं, रिक और क्लिफ, जो दोनों अच्छे दोस्त भी हैं। और रिक एक एक्टर है और क्लिफ उसका स्टंट डबल है। रिक एक एक्टर है तो हॉलीवुड में उस समय में यानी कि 1969 के समय के आसपास में किस तरीके से मूवीज बनती थी, किस तरीके से एक्टर एक्टिंग करते थे और उसको किस तरीके से शूट किया जाता था, ये हमें इस मूवी में देखने मिलता है। ये मूवी आपको 110% हॉलीवुड के पुराने दिनों की याद दिलाएगी, जिसमें आपको पता चलेगा कि उस समय ऑडियंस क्या सोचती थी, किस तरीके का लोगों का पॉइंट ऑफ व्यू था। इस मूवी को देखते टाइम जितना मजा मुझे इस मूवी के एंड के पार्ट में आया है ना, उतना मजा तो मुझे इस पूरी मूवी के अंदर नहीं आया है।
और अगर आपको पता है कि हॉलीवुड की मूवीज कैसी होती है, आपने बहुत सारी मूवीज देख रखी है और आप किसी भी मूवी को देख सकते हो, अगर आपको मूवी का थोड़ा सा कॉन्सेप्ट अच्छा लगे तो अभी जो मैंने मूवी के बारे में जितना सब कुछ बताया उससे आपको लगता है कि आप इस मूवी को देख पाओगे, आपको पसंद आएगी, आप इस मूवी के लिए थोड़े से भी इंटरेस्टेड हो तो इस मूवी को जरूर से देखना, वरना इस मूवी को भी आप स्किप कर सकते हो। पर मेरे ख्याल से तो आपको इस मूवी को देखना चाहिए, आपको भी हॉलीवुड की जो तरह तरह की मूवीज होती है ना, अलग अलग मूवीज, उनके बारे में पता चलेगा और कुछ नया जानने मिलेगा। तो अब लास्ट मूवी यानी कि नंबर सिक्स मूवी का नाम है मैडम वेब, जो इसी साल यानी कि 2024 में रिलीज हुई थी। ये एक एक्शन थ्रिलर मूवी है जो एक मार्वल की मूवी है और इसके कॉपीराइट सोनी के पास है। तो हाँ, ऐसा कह सकते हो कि मार्वल और सोनी दोनों ने मिलकर ये मूवी बनाई है। सीधा मुद्दे की बात पर आऊं तो इस मूवी के अंदर उतना कुछ खास है नहीं, जिस वजह से ये मूवी मैं आपको रिकमेंड करूं और आपको कहूं कि आप इस मूवी को देखो और अपना टाइम वेस्ट करो। और पता नहीं क्या सोचकर मेकर्स ने इस मूवी को बनाया है, किस तरीके से डायलॉग लिखे हैं और खासकर इस मूवी के एंड के पार्ट के डायलॉग मुझे तो बहुत ही ज्यादा क्रिंज लगे, क्योंकि अब वो जमाना चला गया है जब ऐसे डायलॉग यूज किए जा सकते थे। और अगर मेकर्स चाहते तो इस मूवी को बहुत ही अच्छी बना सकते थे, क्योंकि उनके पास वैसे सब था और वैसे भी सोनी और मार्वल मिलके बना रहे हैं ये मूवी, तो थोड़ा बहुत वो पैसा भी अच्छे से यूज कर सकते थे, अच्छे से स्टोरी डाल सकते थे, वीएफएक्स और सब कुछ अच्छा कर सकते थे, पर पता नहीं उन्होंने क्यों नहीं किया। मुझे तो इस मूवी को लेकर आपको इतना ही कहना है कि इस मूवी को मत देखना, अपना टाइम वेस्ट मत करना, इस मूवी की जगह पर कोई और मूवी देख लेना और अपना वो टाइम एंजॉय कर लेना। या फिर एक और कंडीशन है जिस वजह से आप इस मूवी को देख सकते हो, वो है डकोटा जॉनसन, जो इस मूवी की लीड एक्ट्रेस है। उनकी एक फिल्म सीरीज है जिसका नाम है फिफ्टी शेड्स ऑफ ग्रे, जो शायद आपने देखी होगी, और अगर आपने देखी है तो आप उनके दीवाने होगे, तो फिर आप डकोटा जॉनसन की वजह से इस मैडम वेब मूवी को देख सकते हो, तो फिर मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है। और अगर आपने यहाँ तक वीडियो देख लिया, यानी कि ये देख रहे हो तो आपने देखा ही है, तो उसके लिए दिल से धन्यवाद। और यहाँ तक अब, अब अगर वीडियो देख लिया है तो इस वीडियो को जरूर से लाइक करना, अपने दोस्तों के साथ शेयर करना, कुछ भी अगर कहना चाहते हो तो कमेंट करना और चैनल को सब्सक्राइब करके वो बेल आइकन जरूर से दबाना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।